पिछले कुछ सालों से हम गर्मी, स्तरदी और बारिश में हो रही अनेमत तक वो देख रहे हैं ऐसे में मौसम विभाद की जानकारों का कहना है कि ये क्लाइमिट चेंज की वज़से हो रहा है आर्क्टिक पर तेजी सपिखलती बर्फ की वज़े से भारत में नम हवाओं का नया स्रोत बन रहा है और इससे तूफान, बाढ़ और बादल फटनी की घटनाएं तेज हो सकती है दूसरों ऐसे देखा जाए तो भारत में हालात समय कुछ इसी तरह की है पहारी इलागों में पहार खसकने भारी बारिश से लेकर मैदानी इलागों में भी बाढ़ की घटनाएं देखने को मिल रही है मत्रतेश के हालात से तो सब वाकियफी होंगे दोस्तों अगर देखा जाए तो भारत ही नहीं बलके इसके आसपास की देशों में भी कुछ इसी तरह के हालात हमें देखनी को मिल रही है आप देख रहे हैं DNP इंडिया और मैं हूँ आपके साथ सुनी था तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखर क्लाइमिट चेंज में हो रही इस अन्यमतता का कारण आखर क्या है मौसम विभाग के जानकारों को आखर क्या कहना है और आम आदमी मौसम में हो रहे इस अन्यमित परिवर्तन के प्रभाब को कम करने के लिए आखर क्या उपाय कर सकता है तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और बताते हैं आपको इस वीडियो में ये पूरी जानकारिया दोस्तों साथी साथ अगर आपने हमारे चैनल डीन पी इंडिया को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब सरूर कर लें ताकि समय समय पर आपको ऐसी ही अमेजिंग वीडियो मिलती रहें तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं दोस्तों भारती उप महदवीप यानि की बांगलादेश, नेपाल, दक्षरी, चीन और भारत होते हुए अफगानस्तान तक का पूरा अक्षेत्र, लगातायर तूपानी बारिश, बार्ध और बादल फटने जैसी घटनाओं का इस समय स्तालना कर रहा है ग्लेशियोलाजिस्ट पॉल मायवेस्की का कहना है कि आने वाले समय में इन घटनाओं में और तेजी आ सकती है दूसो अब जानते हैं कि आखर असके कारण क्या है दूसो आरेक्टिक, अन्टारेक्टिक और एवरेस्ट की ग्लेशियोरों की बर्फ का तीजी से पिंहलना ही इसका एक मुख्य कारण है पॉल दुनिया के अकीली ग्लेशियोलोजस्ट है जिन्होंने इन तीनों की क्षेट्रों में जलवायू परिवर्तन पर गहरा अध्यान किया है वे दुनिया के सबसे पुराने Climate Change Institute University of Men की निदेशिक भी है दुस्तों भारत में नमी की स्टूद दक्षन और पश्यम के एक शेत्र रही है लेकिन कुछ सालों से आरेक्टिक पोल से भी नमी भारत पहुँच रही है इसका कारण है कि जलवायू परिवर्तन की मार सबसे जाला आरेक्टिक एंटारेक्टिक और हिमाले के गलेशियर्स पर पढ़ रही है जहां दुनिया में ग्लोबल वामिंग 1.5 डिगरी रही है वहें इन शेत्रों में ग्लोबल वामिंग की अगर बात की जाए तो यहां पर 4 डिगरी तक मापी गई है बर्फ के तेजे से पिघलने के कारण और इसमें नमी और तेज हवाओं के कारण यह हवाएं हिमालिया के उत्तर और दक्षन में बढ़ने लगी है और जार लगातार बह रही है जब यह ठंडी हवाएं निचले इलाफों की गर्म हवाओं से तकराती है तब ही तूफान आता है लहाजा भारत में तूफानी बारिश और बाढ़ की आशन का बढ़ने लगी है जंगल घटने से बारिश जमीन बहा कर नदियों को भर देती है लहाजा थोड़ी सी बारिश भी बाढ़ बन जाती है बारिश खत्म होते ही नदियों में बहाव एकदम से थम जाता है और सूखा बढ़ जाता है दोस्तो इन प्रिस्तितियों में कितनी तेजी से बदलाव हो रहा है ये भी हम जान लेते हैं 90 के दिशक में हमें लगता था कि बदलते परिवेश का असर लोगों को 50-90 सालों में महसूस होगा लेकिन अब ये 10-30 सालों में दिखने की आशंका है क्या आपको महसूस नहीं हो रहा कि बादल फटनी की खबरें आज कल जादा ही बढ़ रही है बादल फटनी का मतलब है नमी इतनी जादा होना कि जो कुछ दिनों में लगातार बारिश होने वाली थी वो कुछ घंटों में ही हो जाए और हमाले शेत्र में ग्लेशियर लेगबर्स्ट भी इससे बढ़ रही है दूस्तों रोजमर्रा का जीवन इससे कैसे प्रभावित हो रहा है ये भी जान लेते हैं बर्फ के अगर हम बात करें तो बर्फ स्पंज की तरह प्रदूशन को सोख लेती है ग्लेशियर में एकत्रत जहरीले तत्मों से नदिया दूशित हो रही है और इनका पानी पीने वाले बिमार हो रही है साथ ही साथ बर्फ का रंग भी स्लेटी होने लगा है बर्फ के पिखलने की रफतार को बढ़ा रही है और इस तहमाली क्षेत्र में बर्फ बारी से बारिश जादा हो रही है दोस्तों आई अब जानती हैं कि आम आदमी के पास इसकी क्या उपाय है इस समस्या कि अगर देखा जाए तो कोई वैक्सीन तो बन नहीं सकती एक मात रूपाय इसका यही है कि ग्रीन हाउस की गैसों के प्रोडेक्शन को कम किया जाए जब तक इसकी परिभाशा नहीं बदलेगी और जलवायू राजनितिक मुद्दा नहीं बनेगी तब तक ये समस्या बनी ही रहेगी और इसका कोई हल नहीं हो सकता जलवायू परिवर्तिन का सबसे भयानक स्वरूप कैसा होगा इसके बारे में भी हम चाल लेते हैं ग्लेशर की बर्फ के नीचे करूनों टन मिथेन गैस जमा है बर्फ की परत जिसे की पर्माफ्रोस्ट कहते हैं अगर उसके पिखलने से मिथेन वातावर्ण में आ गई तो ये वातावर्ण में गर्मी को रोके रखने के शमता 30 से 50 गुना तक बढ़ा सकती है और गर्मी बढ़ने से दुनिया का आइस कवर पिखला तो समुद्र का स्तर 70 मीटर तक बढ़ जाएगा जो लोग समुद्र के किनारे नहीं रहते उन्हें इसकी वज़े से भीशन सूखे आग जंगल में आग और धूल के बवंडर जेलने पढ़ सकते हैं तो दोस्तों इस तरह से क्लाइमेट चेंज हमारे जीवन को सीथित तोर पर प्रभावित कर सकता है हमें इसकी और ध्यान देना चाहिए तो दोस्तों क्लाइमेट में हो रहे इस अन्यमित परिवतन का कहीं न कहीं एक बड़ा कारण मनुश्य ही है हमने जाने अन्जाने में अपने जीवन को और जादा सुविधर जनत पनाने के लिए प्रकरती का खारण तो किया ही है जिसके कारण आज हमें कभी बाढ़, कभी सूखा, कभी भयंकर गर्मी, तो कभी ठंड का सामना करना पड़ता है वादावर्ण में प्रदूशन के रफ्तार अगर इसी तरह बढ़ती रही और ग्लेशेज इसी तरह पिखलते रहे तो वो दिन दूर नहीं जब प्रकरती का भयंकर रूप हमें देखने को मिलेगा तो दोस्तों अपने स्तर पर भी हर एक मनुष वादावर्ण को सुरक्षित रखने के लिए प्रयास कर सकता है जैसे कि ज़्यादा से ज़्यादा पेड लगा कर प्रकरती का हनन ना करके और प्रदूशन में कमी करके तो दोस्तों कैसा लगा आपको आज का हमारा अपिसोर हमें कमेंट सेक्षिन में ज़रूर बताईए का साथी साथ अगर आपने हमारे चैनल को भी तख सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि समय समय पर आपको ऐसे ही अमेजिंग वीडियोज मिलती रहें